गाउं भूल्चक डेसिया में मलेरिया केस मिलने के बाद स्वास्थी व्हा की टीम ने सर्वे किया इससे सम्द्ध जानकारी देते हुए जिला एपोडर्मियो लोजिस्टिक डॉक्टर शाक्षी ने बताया कि गाउं में एक 34 वर्ष ये महिला मलेरिया से पीडित पाई गई जिसने पराइवेट हॉस्पिटल में इलाज करवाया है तथा अब वह बिल्कुल ठीक है आज उक्त मरीज के घर में पूरी तरह जांच किये गई तो इस दोरान घर में मच्रो का लार्वा मिला जिसे स्वास्तेवा की टीम की और से नश्ट कर दिया गया इस मौके पर टीम की तरफ से गाउं की लोगों को मलेरिया के प्रती जगरुक किया गया लोगों को कहा गया कि बरसात के मौसम में इस बात का खास दियान रखे कि आपकी घर में तथा आपके आसपास कहीं भी पानी खटा ना हो क्योंकि जहां पानी खटा होगा वही पर मच पैदा होंगे। उन्होंने कहा कि मलेरिया बुखार मचल के काटने से होता है। इसलिए यह ज़रूरी है कि आप अपने आसपास सफाई रखें तथा अपने शरीर को ढखकर रखें। बच्चों का खास तोर पर ध्यान रखें। इस अफसर पर हेल्प इंस्पेक्टर राज अ हमें एक केश रिपोर्ट वा था अमर्डीफ हॉस्पिटल से विलिज फूल्चक तेसा कि रोष तुर्कला एरिया से वहां पे जाके हमने एक्टिव स्लाइज और एक्टिव सर्वेंग करवा ली थी आज हम वहां केशी अपनी देखने करे थे तो वहां हमने सबको यह सेंसि मंच होते हैं कि मलेरिया उर्दि पानि कहां कहीं खडाना हो मलेरिया का मच्छर जो हो गंदे खड़े पानी में फील्च में मार्श है उस्लोह फ्लोइंग वाटर में जैसे बड़े रिफर एट चोटे नाले आलेव इग्र होते हैं लाए ज होता है। तो इसके लिए आपको क्या करना है कि कहीं पर भी पाणी खडाना होरे?? जादा देर के लिए एक दिन फ्राइडे जैसे हम फ्राइडे ड्राइडे मनाते हैं वैसे एक दिन हकते में रखे जिसमें आप सारे पानी को आप गिरा के सुखा के रखे ताकि यह मच्छर ना बढ़े और क्योंकि मारा एक केस मलेरिया का आ चुका है अब हम कोशिश करें कि आप सब अपना